जल्दीबाजी में जल्दीबाजी में। और हम समझते हैं इसलिए कि ये शिक्षकों को डराने के लिए ही ऐसा निर्णय लिए हैं। अपर मुख्य सचिव नौकरी से रिजाइन करके वो चुनाव लड़ने वाले हैं। किसी क्षण जो सोचते हैं उसकी तुरंत अधिसूचना निकाल देते हैं और फिर उसको बदल कर तीसरी बात कह देते हैं। जो अभी प्रभारी हैं इनके, जिनको अभी प्रभार दिया गया है शिक्षा विभाग का, विजय कुमार चौधरी जी से मेरी मुलाकात हुई है। उन्होंने कहा कि जब तक कि विधिवत मेरे पास विभाग नहीं आता है, हम कोई नीतिगत निर्णय कैसे ले सकते। समेकित रूप से यहाँ पर धरना और घेराव का कार्यक्रम रखे हैं, सत्र चलता रहेगा, सत्र में भी ये सवाल उठेंगे।
जी। जी। बिहार में नियोजित शिक्षकों का मामला हर दिन तूल पकड़ता जा रहा है, मगर समाधान जो है वो नहीं निकल पा रहा है। देखिए, बिहार में एनडीए की सरकार है, महागठबंधन की जब सरकार थी तो माले के कई विधायक, कई एमएलसीज जो है सरकार के विरोध में भी आवाज उठाते थे। मगर इस वक्त हमारे साथ संजय सिंह मौजूद हैं, शिक्षक नेता भी हैं और बेबाकी से आवाज उठाने वाले शिक्षकों के लिए आप लगातार जो है आवाज उठाते हैं। मगर नियोजित शिक्षक जिसका मामला इन दिनों खूब तूल पकड़ रहा है, तीन बार एग्जाम देने की बात हो या फिर अब उन पर एफआईआर होगा अगर वो प्रोटेस्ट करते हैं तो, आखिर ये बिहार के शिक्षा विभाग के जो एसीएस है KK पाठक, ये करना क्या चाह रहे हैं, क्या लगता है सर?
हमको तो कभी-कभी ये देखकर और जितने तरह की अधिसूचना निकल रही है विभाग के द्वारा प्रत्येक दिन, तो कभी डराने के लिए नियोजित शिक्षकों को, कभी पुचकारने के लिए शिक्षकों को, प्रलोभन देने के लिए, गुमराह करने के लिए जो ये लगातार रोज अधिसूचना जारी हो रही है विभाग से, तो हमको तो लगता है कि अब अपर मुख्य सचिव नौकरी से रिजाइन करके वो चुनाव लड़ने वाले हैं।
जी। हम्म। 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 हम्म।
जिस ढंग से वो शिक्षकों को कभी प्रताड़ित करते हैं, भयभीत करते हैं अधिसूचना के माध्यम से कि हम तीन बार में अगर आप उत्तीर्ण नहीं होंगे तो हम आपको सेवा मुक्त कर देंगे, जबकि इन नियोजित शिक्षकों के राज्यकर्मी दर्जा देने के लिए सक्षमता परीक्षा के साथ जो कैबिनेट का निर्णय आया उसमें साफ लिखा हुआ था कि अगर तीन बार में कोई शिक्षक अगर नहीं उत्तीर्ण हो सकेगा तीन बार में भी, तो वो नियोजित शिक्षक बने रह जाएंगे।
जी। हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म।
और तब इस ढंग की अधिसूचना का कोई मतलब है?
हम्म।
उसके नेक्स्ट डे निकाल देते हैं।
हम्म।
पहले ये इन्होंने बयान दिया, अधिसूचना निकाली कि सबको हम देहाती क्षेत्र में भेजेंगे,
जहां भूत भीड़ होता है वहां भी चले जाएंगे शिक्षक।
चले जाएंगे शिक्षक।
हाँ।
ये उनका बयान है, अधिसूचना है, निर्देशित किए हैं।
हाँ। जी।
और तब कल की अधिसूचना क्या है कि हम सबको शहरी क्षेत्र में देंगे।
हम्म। हाँ।
क्या मतलब निकलता है कि मतलब कि मतलब संतुलित सोच उनकी है ही नहीं।
हम्म।
किसी क्षण जो सोचते हैं उसकी तुरंत अधिसूचना निकाल देते हैं और फिर उसको बदल कर तीसरी बात कह देते हैं।
हम्म।
तो यह हम तो समझते हैं कि जो वो उन्होंने पहली अधिसूचना जारी की कि हम तीन बार में जो नियोजित शिक्षक उत्तीर्ण नहीं होंगे उनको सेवा मुक्त करेंगे, यह बिल्कुल कैबिनेट के डिसीजन का निर्णय का भी ये उल्लंघन है।
हम्म। हम्म। हाँ। तो कैबिनेट में ऐसा नहीं था।
नहीं था, बिल्कुल नहीं था। आप देख सकते हैं 2023 की जो नियोजित शिक्षकों के लिए जो सक्षमता परीक्षा के साथ राज्यकर्मी के दर्जा देने की बात जो आई है, कैबिनेट का जो डिसीजन है, निर्णय है, उसमें नहीं है ऐसी बात।
जी। जी। जी।
लेकिन ये जल्दीबाजी में जल्दीबाजी में और हम समझते हैं इसलिए कि ये शिक्षकों को डराने के लिए ही ऐसा निर्णय लिए हैं कि जब सभी संगठन ने जिन शर्तों के साथ जिन शर्तों के साथ उन्होंने सक्षमता परीक्षा लेने की बात कही कि हम तीन विकल्प लेंगे, तीन जिले का, हम उनको उन तीन जिलों में हम पदस्थापित करेंगे जो उत्तीर्ण करेंगे।
हाँ। जी।
फिर उन्होंने यह भी उसमें कि ऑनलाइन हम परीक्षा लेंगे। अरे आपने BPSC परीक्षा लाखों लाख में शिक्षकों को बहाल किया लेकर सब ऑफलाइन हुआ।
हम्म। हाँ।
इसी बिहार में यही शिक्षक जिस समय बहाल हुए उस समय क्या कंप्यूटर प्रशिक्षित शिक्षक को बहाल किए थे शिक्षा विभाग?
हाँ। जी।
तो अब ये शिक्षक जो पंद्रह सोलह साल से नियोजित शिक्षक के रूप में काम कर रहे हैं, आज कहते हैं कि उनसे हम ऑनलाइन परीक्षा लेंगे।
हम्म।
और जब सभी शिक्षक संगठनों ने ऐलान कर दिया कि हमारा कोई भी शिक्षक इन शर्तों के साथ फॉर्म नहीं भरेगा, तब उन्होंने डराने का काम किया कि जल्दीबाजी में कि जो शिक्षक हाँ खिलाफ नहीं, पहले तो वो ये निर्णय ले लिए कमेटी बनाकर, और वह कमेटी बनाकर निर्णय लेकर उसको वायरल करवाए, जबकि वह अंतिम निर्णय नहीं है।
फॉर्म नहीं भरेगा, प्रोटेस्ट करेंगे, खिलाफ जाएंगे, हाँ।
जब तक सरकार का मुहर नहीं लगेगा वह अंतिम निर्णय, वह विभागीय जो अधिकारियों की कमेटी थी उसका निर्णय था।
जी।
पहले तो उसको पब्लिक डोमेन में आना ही नहीं चाहिए था, वह कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट्स है, विभाग का डॉक्यूमेंट्स है। जब तक सरकार का उस पर अंतिम निर्णय नहीं होता है तो वह पब्लिक डोमेन में कैसे गया, ये एक बड़ा सवाल, बड़ा प्रश्न चिन्ह शिक्षा विभाग के कार्यशैली पर भी लगा रहा। और तब वह इसलिए ऐसा किए कि शिक्षक को हम डराएंगे तो शिक्षक फॉर्म भरेंगे, लेकिन शिक्षक डरने वाला नहीं है।
हम्म।
और शिक्षक संगठन के आह्वान पर शिक्षक अभी तक, आपको पता होगा, मीडिया में बातें आ रही हैं लगातार कि अभी तक मुश्किल से पंद्रह सौ अभी शिक्षक फॉर्म नहीं भरे हैं।
हम्म। जी।
आज क्या तारीख है?
हम्म।
आज नौ तारीख।
नौ तारीख।
पंद्रह तक लास्ट डेट है, बीच में सैटरडे और संडे है, और शिक्षक इसको नहीं भरेंगे जब तक कि इन शर्तों को हटाया नहीं जाएगा।
जी। हाँ। नहीं भरेंगे।
बिल्कुल नहीं भरेंगे। शिक्षक संगठन का आह्वान है, तेरह को प्राथमिक शिक्षक संगठन सभी सम, समेकित रूप से यहाँ पर धरना और घेराव का कार्यक्रम रखे हैं। सत्र चलता रहेगा, सत्र में भी ये सवाल उठेंगे।
जी। जी।
इसलिए हम शिक्षकों को भी कहेंगे कि ये जो अभी एक अधिसूचना जारी कल कल शिक्षकों को भ्रमित करने के लिए वो किए हैं कि हम सबको शहरी क्षेत्र में हम पदस्थापित करेंगे।
जी। हाँ। हाँ।
हमको तो तरस आता है कि विभाग को साढ़े तीन पौने तीन लाख शिक्षक नियोजित हैं और उसकी बहाली होगी।
हाँ। हम्म।
और पिछले दिनों टीआरई वन और टू BPSC के माध्यम से जो हुआ उसमें मुश्किल से पैंतीस हज़ार शिक्षक, नियोजित शिक्षक शामिल हुए, पास आउट हुए, जिसमें से दस हज़ार से ज़्यादा शिक्षक छोड़कर अपने पुराने पद पर ही नियोजित शिक्षक के रूप में बने रहे।
हम्म। जी। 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 जी।
तो पद कितना बचा, खाली कितना हुआ? पच्चीस हज़ार।
हाँ।
तो ये तीन लाख शिक्षकों को शहरी क्षेत्र में कहाँ पदस्थापित करेंगे? क्या इतने पद विभाग के द्वारा फिर नए सिरे से उनके लिए शहर में स्वीकृत किए जा रहे हैं? इसलिए यह बिल्कुल शिक्षकों को भरमाने का यह सवाल बनता है। उन ये अधिसूचना बिल्कुल निराधार है, इसका कोई मतलब नहीं है धरातल से, वास्तविकता से। इसलिए हम शिक्षकों से भी कहते हैं कि आप धैर्य रखें, भ्रम में न पड़े और इन शर्तों के साथ सक्षमता परीक्षा के लिए आवेदन न भरने का जो आपके संगठन ने कॉल दिया है, हम भी उसका समर्थन करते हैं और हम इस संघर्ष में शिक्षकों के साथ हैं।
जरूरत पड़ी तो nitish kumar से क्या मुलाकात कर इसका समाधान निकालने के
हम तो समय मांगे हैं, पहले भी मांग चुके थे और अभी तो चूंकि राजनीतिक जो उथल पुथल है, एक अलग माहौल बना हुआ है।
जी।
बारह तेरह के बाद जब सरकार स्टेबल होगी, विभाग बटेंगे। आज के दिन तो कोई विभाग भी नहीं किसी को विधिवत है।
नहीं है, हाँ, हाँ।
जो अभी प्रभारी हैं इनके, जिनको अभी प्रभार दिया गया है शिक्षा विभाग का, विजय कुमार चौधरी जी से मेरी मुलाकात हुई है।
विजय चौधरी।
उन्होंने कहा कि जब तक कि विधिवत मेरे पास विभाग नहीं आता है, हम कोई नीतिगत निर्णय कैसे ले सकते हैं। बिल्कुल सही उन्होंने कहा, लेकिन मिलकर हम लोगों ने सारी बात उनको कही है और दो तीन दिन पहले भी मिले थे, कल भी मिले।
जी।
रात तो सर्वदलीय बैठक जो सत्र के पहले विधान परिषद में होता है, उसमें हम थे अपने दल के नेता के रूप में, तो हमने उसके बाद वहाँ भी हमारी चर्चा हुई, चर्चा हुई है और यही हो रही है, बिल्कुल हो रही है, बिल्कुल उठाते रहेंगे और सदन भी इस, इन सवालों से गूंजेगा,
हाँ। जी। हाँ। चर्चा हो रही है, आवाज उठाते रहेंगे, सदन में भी ये मामला उठने वाला है।
बिल्कुल उठेगा मजबूती से।
लेकिन शिक्षक गुस्से में कह रहे हैं कि हम घुस जाएंगे अंदर।
नहीं, देखिए, शिक्षक को तो हम ये कहेंगे कि जो लोकतांत्रिक तरीके से जो संघर्ष का रास्ता
हाँ।
है वो करें, ऐसे लॉ एंड ऑर्डर को तोड़ने का कोई काम ना करें जिससे कि
जी। प्यार से बात बन जाए तो ज़्यादा ज़्यादा अच्छा।
बिल्कुल प्यार नहीं, संघर्ष, संघर्ष लोकतांत्रिक तरीके से संगठन संघर्ष करता है, ऐलान किया है। आने वाले दिनों में हम अभी प्राइमरी प्राथमिक शिक्षक संघ सभी मिलकर ऐलान किए हैं। आने वाले दिनों में अगर सरकार इसको नहीं इसमें सुधार करती है तो हमको लगता है कि माध्यमिक शिक्षक संघ भी ऐलान कर चुका है बाइकाट का, आगे अंदर अपने संघर्ष को और भी तेज करने का कोई कार्यक्रम निश्चित रूप से तय करेगी।
चलिए, तो साफ तौर से हमारे साथ बातचीत करने के लिए एमएलसी संजय कुमार सिंह मौजूद थे। नियोजित शिक्षकों के मुद्दे पर इन्होंने क्या कुछ कहा है आपने सुना है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ हमारे Facebook पेज को फॉलो करना, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।